दोस्तों, ये हैं महेश और ये हैं सुरेश और ये मैं हूं। 10 साल पहले इन तीनों को 12 लाख रुपया मिला, तो महेश ने 10,000 की SIP शुरू करी 10 साल के लिए और इसमें जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है 14% यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। तो टोटल यहाँ पे 12 लाख रुपया इसने इन्वेस्ट किया, कितना, 10 साल में। तो इसका जो फ्यूचर वैल्यू निकल के आ रही है 14% पे twenty five lakh ninety thousand six hundred and eighty nine rupees. वहीं पे सुरेश ने यहाँ पे SIP न करके 12 लाख का यहाँ पे lumpsum कर दिया एक ही बार में, 10 साल पहले की बात है। इसको भी 14% का रिटर्न्स मिला। तो यहाँ पे इसकी जो फ्यूचर वैल्यू निकल के आ रही है 10 साल के बाद forty four lakh forty eight thousand six hundred and sixty six rupees. यहाँ पे देख सकते हैं कि अठारह लाख संतावन हजार नौ सौ सतहत्तर रुपया, means eighteen lakh fifty seven thousand nine hundred seventy seven rupees यहाँ पे कम मिला। 18 लाख रुपया कम नहीं होता है, देख सकते हैं 12 लाख रुपया एक ने SIP किया और दूसरे ने lumpsum किया, लेकिन मैंने यहाँ पे lumpsum नहीं करा, फिर भी देख सकते हैं कि मैंने सुरेश से ज्यादा यहाँ पे कॉर्पस बनाया है। देख सकते हैं मेरा भी सेम सिनारियो, 10,000 की SIP थी, सेम एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है 14% ही, और 10 साल के लिए निवेश किया, लेकिन मैंने महेश सुरेश इन दोनों को बीट कर दिया। और यहाँ पे मेरा देख सकते हैं जो फ्यूचर वैल्यू निकल के आ रही है forty four lakh ninety one thousand six hundred and thirty one rupees. ये कैसे हुआ उसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। तो इस वीडियो में SIP सही है या lumpsum सही है, इस पे मैं आपको विथ एग्जाम्पल से समझाने वाला हूं। इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, उसके बाद से आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आप ये बोल रहे होंगे कि यार lumpsum करने के लिए 12 लाख 10 लाख रुपया इतना मोटा पैसा थोड़ी ना होता है रिटेल इन्वेस्टर के पास। तो 10 साल पहले मेरे पास भी नहीं था, मैंने भी SIP करके यहाँ पे देख सकते हैं कि lumpsum से ज्यादा रिटर्न्स बनाया। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो से कि आपको कैसे इन्वेस्टिंग करना चाहिए। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो एक बार हम लोग जल्दी से देख लेते हैं कि मैं इस वीडियो में क्या कवर करने वाला हूं। तो पहले SIP versus lumpsum, इस पे मैं बात करने वाला हूं। सबसे बेस्ट समय कौन सा होता है SIP करने के लिए, वो भी मैं इस वीडियो में कवर करा है। अगर आप SIP कर रहे हैं या lumpsum कर रहे हैं, एक मैं आपको magic भी बताने वाला हूं। और lumpsum करने के लिए बेस्ट टाइम कौन सा होता है वो भी मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। टाइमिंग बहुत जरूरी है रे भैया, टाइमिंग। पैसा कम चलेगा, अगर टाइम दे सकते हैं तो पैसा बना सकते हैं, पैसा ज्यादा है समय नहीं दे सकते हैं तो पैसा नहीं बना सकते हैं ज्यादा, राइट। SIP कब तक करें, which is better SIP और lumpsum investment, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। उसके बाद से secret strategy. तो देख सकते हैं कि एक वीडियो में आपको ये सारी जानकारी मिलने वाली है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो जल्दी से एक बार हम लोग देख लेते हैं SIP versus lumpsum, उसके बाद से हम लोग इन सारे टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। तो पहले हम देखेंगे इन्वेस्टमेंट फ्रीक्वेंसी। तो अगर आप किसी भी स्कीम में SIP करते हैं तो इसमें आप रेगुलर इंटरवल पे मंथली, क्वार्टरली या ईयरली बेसिस पे SIP शुरू कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम lumpsum की बात करें तो lumpsum में वन टाइम इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है। तो ब-, जैसा मैंने आपको बताया ना कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर के पास एक साथ पैसा नहीं होता है। सैलरीड पर्सन, सैलरी आती है महीने के लास्ट तक खत्म हो जाती है, तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो lumpsum करने जा रहे हैं तो lumpsum के लिए भैया मोटा पैसा चाहिए होता है, लेकिन SIP में ऐसा नहीं है। दूसरा हम देखें इन्वेस्टमेंट अमाउंट, तो SIP में क्या है, आप 500, 1000, 2000, 1500 से भी SIP कर सकते हैं, लेकिन lumpsum के लिए आपके पास वन गो में लार्जर अमाउंट होना चाहिए। अब ऐसा तो है नहीं ना कि 500 रुपया या 1000 रुपया जाके आप lumpsum करेंगे। Lumpsum करने के लिए थोड़ा सा पैसा तो ज्यादा चाहिए, 20,000, 40,000, 50,000, लाख, 10 लाख, राइट। लेकिन SIP में ऐसा नहीं है, थोड़ा सा पैसा लगा के आप अपना SIP शुरू कर सकते हैं। बहुत सारे इंडेक्स फंड हैं जिनमें आप 100 रुपीज लगा के भी SIP शुरू कर सकते हैं। तीसरा है रिस्क। रिस्क देखना बहुत जरूरी है, लेकिन हम रिटेल इन्वेस्टर रिस्क नहीं देखते हैं, सिर्फ रिटर्न्स देखते हैं कि अरे ये फंड तो यार लास्ट 1 ईयर में 100% का रिटर्न्स निकाल के दिया है, लेकिन रिस्क नहीं देखते हैं भैया, जैसा रिस्क वैसा रिवॉर्ड। तो अगर आप SIP के थ्रू किसी स्कीम में निवेश करते हैं तो इसमें आपका रुपीज कॉस्ट का बेनिफिट मिलता है, क्योंकि जैसे मान लो मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है तो आपकी एनएवी जब मार्केट डाउन होता है तो यहाँ पे एवरेज आउट हो जाती है, जब मार्केट पीक है वहां पे भी आपको एनएवी मिलेगी, तो यहाँ पे रुपीज कॉस्ट का बेनिफिट मिलता है। तो SIP में अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो इसमें आपका रिस्क जो है मॉडरेट हो जाता है। वहीं पे अगर हम lumpsum की बात करें तो इसमें रिस्क आपका हाई रहता है, क्योंकि मार्केट, मार्केट तो भगवान से, मार्केट को कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है कि मार्केट अभी यहाँ ट्रेड कर रहा है और आने वाले दिनों में यहाँ जाएगा या यहाँ जाएगा या यहाँ जाएगा। अगर कोई बोल रहा है कि नहीं यार मार्केट यहाँ से डबल हो जाएगा 2 महीने में, तो वो आपको धोखा दे रहा है। तो मार्केट में रिस्क तो होता है। तो lumpsum इन्वेस्टिंग करने के लिए थोड़ा सा एक्सपर्टीज और टाइमिंग बहुत ज्यादा मैटर करती है lumpsum इन्वेस्टिंग के लिए। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं मार्केट टाइमिंग। तो SIP करने के लिए कोई भी आपको मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है। जैसे मान लीजिए कि निफ्टी अभी यहाँ ट्रेड कर रही है, चौबीस हजार के ऊपर अभी निफ्टी ट्रेड कर रही है, तो अगर किसी इन्वेस्टर को SIP करनी है हजार, दो हजार, तीन हजार, तो उसको मार्केट को टाइम करने की जरूरत नहीं है, वो SIP कभी भी शुरू कर सकता है। जैसे मान लीजिए अगर किसी ने कोविड में यहाँ पे गिरावट आई थी, तो अगर किसी ने मान लीजिए यहाँ पे SIP चालू किया, राइट, और फिर यहाँ पे गिरावट आ गई, तो गिरावट आ गई तो क्या होगा, यहाँ पे एनएवी उसको सस्ते में भी तो मिल रही है, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर उसकी यहाँ पे, क्योंकि SIP आपकी मंथली बेसिस पे आपके अकाउंट से डिडक्ट होती है, तो यहाँ पे मार्केट में जो भी उतार चढ़ाव है इसमें आपकी एनएवी एवरेज आउट हो जाती है। तो SIP में कोई दिक्कत नहीं होता है, आप कभी भी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं, इसमें मार्केट को टाइम करने की जरूरत नहीं है। लेकिन lumpsum में बिल्कुल टाइमिंग मैटर करता है। अगर आप पीक पे इन्वेस्ट करेंगे और मार्केट का वैल्यूएशन भी हाई है, अभी निफ्टी का जो पी है 22.94 है, अभी निफ्टी जो है 22.94 पी के मल्टीपल पर ट्रेड कर रही है। तो मैंने आपको बताया था कि lumpsum कैसे करना है। तो मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे है और मान लीजिए आप यहाँ पे lumpsum करते तो यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न्स मिलता आपको, यहाँ पे lumpsum करते तो आपको नेगेटिव रिटर्न्स मिलता, यहाँ पे निवेश करते तो आपको नेगेटिव रिटर्न्स मिलता अगले साल। तो lumpsum करने के लिए टाइमिंग मैटर करता है। इसीलिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब मार्केट ऊपरी लेवल से फाइव टू टेन परसेंट करेक्ट हो जाता है तो वो लोग lumpsum करते हैं अपने रिस्क के हिसाब से। तो जब मार्केट सस्ता हो जाए तब आपको lumpsum करने के बारे में सोचना चाहिए अपने रिस्क के हिसाब से। और जब भी lumpsum करने जा रहे हैं, जैसे मान लीजिए पचास हजार lumpsum करना है तो एक साथ नहीं, इसको तीन टुकड़ों में बांट लीजिए। मार्केट जब ऊपर लेवल से फाइव टू टेन परसेंट करेक्ट हो जाए तब यहाँ आपको बीस बीस हजार करके निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। और बहुत सारे लोग ऐसे ही निवेश करते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं डिसिप्लिन्ड इन्वेस्टिंग। यस, SIP में क्या है, जो एक बिगनर है उसको बिल्कुल SIP के थ्रू निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि SIP जो है एक इन्वेस्टर को डिसिप्लिन देती है कि भैया मेरे अकाउंट में सैलरी आती है और इस दिन अमाउंट कट जाए तो वो कटेगा ही, चाहे बारिश हो जाए। जो आपने SIP का अमाउंट सेलेक्ट करा है उतना पैसा आपके अकाउंट से डिडक्ट होगा ही होगा। लेकिन lumpsum में डिसिप्लिन नहीं होता है। जैसे मान लीजिए आपने किसी स्कीम में पचास हजार रुपया का lumpsum करा और किसी कारणवश मार्केट में गिरावट आ गई तो आपका यहाँ पे ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। मार्केट में गिरावट आई लेकिन आपका ब्लड प्रेशर बढ़ गया, तो बहुत सारे इन्वेस्टर पैनिक करने लगते हैं और डिसिप्लिन क्या होता है, अरे बाबा निकलो जल्दी नहीं तो मेरा पैसा डूब जाएगा। लेकिन SIP में ऐसा नहीं है। अगर आप SIP में निवेश कर रहे हो, मार्केट गिर भी रहा है तो आपको टेंशन नहीं है, वहां पे फंड मैनेजर बैठा है, वो अपने रिस्क के हिसाब से ऑपरेट करता है। तो SIP हमें डिसिप्लिन देती है, लेकिन lumpsum में डिसिप्लिन नहीं होता है। वहीं पे अगर हम कॉस्ट एवरेजिंग की बात करें तो यस, SIP में कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलता है, लेकिन lumpsum में कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट नहीं मिलता है। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया ना कि मार्केट में जब हैवी सेल ऑफ आ जाता है तो बहुत सारे स्मार्ट इन्वेस्टर गिरावट में lumpsum कर लेते हैं और जब मार्केट नीचे से रिकवर करता है तो अच्छा खासा उनको रिटर्न्स भी मिलता है। अगला है फ्लेक्सिबिलिटी। यस, SIP में आपको बहुत सारा फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है कि कब आपको SIP बंद करना है, स्टॉप करना है, पॉज करना है, रिडीम करना है, आप अपने मन के मालिक हैं। लेकिन lumpsum की बात करें तो इसमें लेस फ्लेक्सिबिलिटी है। जैसे मान लीजिए आपने किसी फंड में 1 लाख रुपया निवेश कर दिया तो इसको आप मॉडिफाई थोड़ी ना कर सकते हो। लेकिन अगर आपने किसी Mutual fund स्कीम में निवेश किया है और आप सोच रहे हैं कि नहीं यार ये स्कीम सही नहीं है, चलो दूसरे में स्विच करते हैं, तो स्विच कर सकते हैं। आपको लग रहा है कि नहीं यार अभी पैसा नहीं है तो यहाँ पे पॉज भी कर सकते हो, स्टॉप भी कर सकते हो। आपको लग रहा है यार मैंने, मैंने गलती से रेगुलर मोड में इन्वेस्ट कर दिया, चलो इसको मैंने डायरेक्ट में करता हूँ, तो डायरेक्ट में भी कर सकते हो। देखा, तो SIP के थ्रू निवेश कर रहे हैं तो फ्लेक्सिबिलिटी आपको ज़्यादा मिलती है, लेकिन lumpsum में ऐसा नहीं है। वहीं पे अगर हम रिटर्न्स की बात करें तो SIP के थ्रू अगर आप निवेश कर रहे हैं तो इसमें कॉस्ट एवरेजिंग और मार्केट वोलेटिलिटी में फंड मैनेजर की कोशिश रहती है कि एक इन्वेस्टर को कैसे भी ना कैसे करके रिटर्न्स निकाल के दिया जाए। वहीं पे अगर हम lumpsum की बात करें तो इसमें आपको रिटर्न्स हायर मिलता है, लेकिन वही रिस्क भी तो ज़्यादा है। जैसे मैंने आपको बताया ना कि जब मार्केट में गिरावट आती है हैवी तो बहुत सारे इन्वेस्टर यहाँ पे निवेश करते हैं और जब मार्केट नीचे से रिकवर करता है तो उनको अच्छा खासा रिटर्न्स भी मिलता है। जैसे कोविड में जब गिरावट आई थी तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे निवेश किया था और 3-4 महीने में जब मार्केट नीचे से अच्छा खासा दौड़ लगाया तो उनको यहाँ पे अच्छा खासा रिटर्न्स मिला। तो lumpsum में ज़्यादा रिटर्न्स मिलता है, लेकिन वही lumpsum में एक बार पैसा भी लगता है और रिस्क भी ज़्यादा रहता है और मार्केट को टाइम भी करना बहुत ज़रूरी है और मार्केट का थोड़ा बेसिक भी आपको आना चाहिए। लेकिन SIP में आपको मार्केट को जज करने की जरूरत नहीं है, आपका रिस्क इसमें मॉडरेट हो जाता है और इसमें रिटर्न्स आपको lumpsum से थोड़ा कम मिलता है। तो जैसा रिस्क वैसा रिवॉर्ड आप सबको मालूम ही है। अगला है इमोशनल कंट्रोल। यस, SIP में अगर आप निवेश कर रहे हैं तो यहाँ पे फंड मैनेजर है, अगर मार्केट में गिरावट आए या कुछ भी आए, ये अपने हिसाब से सिक्योरिटीज बाई और सेल करता है। वहां पे जो एक इन्वेस्टर है उसको यहाँ पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जैसे अगर आप किसी स्कीम में SIP कर रहे हैं तो SIP आप कर रहे हो बिंदास होके, जो आप प्राइमरी वर्क कर रहे हैं उस पर फोकस करिए। आपका जो इन्वेस्टमेंट है वहां पे फंड मैनेजर है वो अपने स्किल के हिसाब से इन्वेस्ट करता है। तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर जब मार्केट में गिरावट आती है तो पैनिक करने लगते हैं। तो जैसे मान लीजिए बहुत सारे इन्वेस्टर lumpsum करा है, राइट, और lumpsum करा वो मार्केट गिर गया तो अपना यहाँ पे आपा खो देते हैं और फिर लॉस में ही जो भी प्रॉफिट है थोड़ा बहुत या निगेटिव है तुरंत मार्केट से एग्जिट कर लेते हैं। लेकिन SIP में इमोशनल डिसीजन पे थोड़ा सा कंट्रोल रहता है। लेकिन lumpsum में क्या है कि इसमें आपका मोटा पैसा लगा होता है, 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, तो थोड़ा सा लोग इमोशनल हो जाते हैं, फिर सोचते हैं यार मार्केट गिर रहा है, जल्दी से पैसा निकाल देते हैं, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। लेकिन SIP में नहीं है, अरे कोई दिक्कत नहीं है, गिरा तो क्या हो गया यार, दो दो हज़ार महीना कट रहा है, कटने दो। SIP में ऐसा होता है। लेकिन lumpsum में मोटा पैसा लगा रहता है तो किसी कारणवश मार्केट में गिरावट आती है तो यहाँ पे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और यहाँ पे जो इमोशनल डिसीजन लेके और पोजीशन से एग्जिट कर लेते हैं। वहीं पे अगर हम देखें कि SIP और lumpsum किसके लिए बेटर है, तो अगर आप सैलरीड पर्सन हैं और आपको मंथली सैलरी आती है और आपके पास टाइम नहीं है तो बिल्कुल आपको SIP के थ्रू निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। Lumpsum अगर आपके पास मोटा पैसा आ गया, कहीं से बोनस मिला है या फ्रीलांसिंग करते हैं, तो उन सारे पैसे को आप lumpsum में निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं, सिंपल सा है। वहीं पे अगर हम इन्वेस्टमेंट होराइजन की बात करें तो SIP देखिए लॉन्ग टर्म के लिए ही बेटर रहती है। SIP आप एक साल, तीन साल, पाँच साल करेंगे तो समझ में नहीं आएगी। दस साल तक जैसे पहुंचेंगे पैसा आपका ऐसे हो जाएगा, पंद्रह साल करेंगे आपका पैसा ऐसे हो जाएगा, बीस साल तक यही SIP कंटिन्यू करते हैं तो आपका कॉर्पस यहाँ पहुंच जाएगा। तो एक्सपोनेंशियली यहाँ पे पैसा आपका ग्रो होता है। आइंस्टीन अंकल ने पावर ऑफ कंपाउंडिंग को आठवां अजूबा बोला था। Lumpsum करना है तो बहुत सारे लोग, जैसे मैंने आपको बताया कि जब मार्केट में गिरावट आती है तो lumpsum करते हैं एक डेढ़ साल के लिए, सिक्स मंथ के लिए भी। तो ये lumpsum टोटली डिपेंड करता है इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर। तो SIP versus lumpsum हमने कवर कर लिया। Best time to start SIP मैंने आपको बता ही दिया कि SIP करने के लिए आपको मार्केट को जज करने की जरूरत नहीं है। जो भी हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार SIP करना चाह रहे हैं, आप बिंदास होकर SIP शुरू कर सकते हैं। आपको SIP शुरू करने के लिए पंडित जी से मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है। SIP versus lump sum magic, ये क्या है एक बार देख लेते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि महेश ने दस हजार रुपया SIP चालू करा था दस साल के लिए, 14% रिटर्न्स यहाँ पे मैंने कैलकुलेट करा था, तो इसने 12 लाख रुपया निवेश कर दिया। तो इसकी जो फ्यूचर वैल्यू निकल के आ रही है 25 लाख, 25 लाख मोटा मोटी समझिए। वहीं पे सुरेश ने 12 लाख का lumpsum कर दिया था 10 साल पहले, तो और इसको भी 14% का रिटर्न्स मिला। तो देख सकते हैं कि इसका जो फ्यूचर वैल्यू निकल के आ रही है 44 लाख समथिंग, राइट। तो यहाँ पे 18 लाख रुपया ज्यादा इसको मिल रहा है। तो बहुत सारे लोगों के मन में डाउट रहेगा कि यार SIP छोड़ो lumpsum करो, लेकिन 10 साल पहले, 10 साल पहले आपके पास 12 लाख था क्या? बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर के पास वन गो में पैसा नहीं होता है। तो यहाँ पे सुरेश के पास 12 लाख रुपया था, इसीलिए 10 साल पहले इसने lumpsum कर दिया था। लेकिन अगर आपके पास वन गो में पैसा नहीं है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो, मैंने भी 10 साल पहले दस हजार रुपया पर मंथ की SIP चालू करी थी और फिर भी मैं महेश और सुरेश से यहाँ पे ज्यादा कॉर्पस क्रिएट करा है और वन गो में और वन गो में यहाँ पे पैसा भी निवेश नहीं किया है। SIP करके forty four lakh ninety one thousand six hundred thirty one rupees का कॉर्पस मैंने क्रिएट कर लिया। सेम एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है 14% और 10 साल के लिए मैंने भी निवेश किया। ये कैसे हुआ जानना है, उसके लिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए, आप किसी भी स्कीम में निवेश कर रहे हो तो पहले गोल देखना है और स्कीम देखना है। अगर स्कीम बेटर है तो उसमें लंबे समय के लिए आपको निवेश करना है। तो आपने स्कीम सेलेक्ट कर लिया और SIP अमाउंट, जैसे मान लीजिए अगर आपको दस हजार SIP करना है तो हर साल इसमें 15%, मैं तो बोलता हूं कि 15 नहीं कर सकते हो तो 10% तो करो एटलीस्ट, लेकिन मैं इस केस में 15% हर साल यहाँ पे अपना SIP अमाउंट इंक्रीज कर दिया। इसीलिए यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेरा कॉर्पस यहाँ पे 44 लाख से ज्यादा बन गया है। तो आप भी याद रखिए, जब भी SIP कर रहे हैं तो SIP करिए, उसमें हर साल 10% 15% का टॉपअप भी करते रहिए और होल्ड करिए। बहुत सारे लोग बोलेंगे टॉपअप नहीं करेंगे रे बाबा, टॉपअप नहीं करेंगे तो इन्फ्लेशन जो है आपके पैसे को खा जाएगी। अभी ये जो रिटर्न्स मिल रहा है इसमें मैं इन्फ्लेशन को माइनस नहीं कर रहा है, तो इन्फ्लेशन को बीट करने के लिए, इन्फ्लेशन को मारने के लिए आपको ये टॉपअप हर साल 10% या 15% का करना बहुत जरूरी है। तो SIP कर रहे हैं तो SIP करते रहिए, हर साल उसमें 10 या 15% का टॉपअप करते रहिए। अगर आप वन गो में निवेश नहीं कर सकते हैं तो आप SIP के थ्रू भी निवेश करके मोटा पैसा बना सकते हैं। तो देख सकते हैं कि कैसे स्मार्टली मैंने यहाँ पे Lumpsum ना करके SIP के थ्रू ही ह्यूज वेल्थ क्रिएट कर लिया। तो इस एग्जाम्पल से मैंने आपको यहाँ पे सिखाने की कोशिश करा है। आई होप आपको अब क्लियर समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं बेस्ट टाइम फॉर Lumpsum. तो Lumpsum करने के लिए जैसे मैं आप, आपको बोलता हूं कि मार्केट का पहले हेल्थ देखिए कि मार्केट अभी कहाँ ट्रेड कर रहा है, वैल्यूएशन देखिए। अगर मार्केट सस्ता है तभी आपको Lumpsum करने के बारे में सोचना चाहिए। जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे है तो Lumpsum करना चाहिए क्या? नहीं करना चाहिए, वेट करना चाहिए। जब मार्केट ऊपरी लेवल से करेक्ट हो तब आपको Lumpsum करने के बारे में सोचना चाहिए। Lumpsum कैसे करना है इस पे मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, देखिएगा, इसी चैनल पे आपको मिलेगी, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। टाइमिंग बहुत जरूरी है रे बाबा, टाइमिंग। ये देखिए, महेश ने दस हजार रुपया की SIP करी थी 10 साल के लिए, जिसमें उसका कॉर्पस बन के आ रहा था 25 लाख समथिंग, 14% रिटर्न हमने कैलकुलेट करा था। अब यही दस हजार SIP 10 साल और बढ़ा दिया, 20 साल के लिए SIP करा, 14% रिटर्न्स, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक करोड़ तीस लाख बन गया।
कहाँ 25 और कहाँ एक करोड़ तीस, सिर्फ 10 साल की SIP और कंटिन्यू करा तो देखा। वहीं पे अगर हम सुरेश की बात करें तो सुरेश जो है 12 लाख का इसने lumpsum करा था 10 साल के लिए, 14% रिटर्न्स पे हम लोगों ने कैलकुलेट करा था और इसने भी ये 12 लाख रुपए को एज it is छोड़ दिया 10 साल के लिए और 20 साल के लिए। यहाँ पे अपना अमाउंट इसने बढ़ाया नहीं, लेकिन इसने क्या करा, 10 साल SIP करा, लेकिन 10 साल और SIP कंटिन्यू करा, तो यहाँ पे SIP का अमाउंट यहाँ पे इसका बढ़ रहा है, लेकिन lumpsum में इसने अपना पैसा नहीं बढ़ाया। यही 12 लाख 20 साल के बाद एक करोड़ चौसठ lakh, one crore sixty four lakh ninety two thousand one hundred eighty eight rupees हो गया। देखा magic, टाइमिंग मैटर करता है। जैसे आपको पता है ना कि SIP ऐसे काम करती है, लेकिन जो 10 साल के बाद 12, 15, 20 साल तक होल्ड कर दिया वो राजा बन जाता है। लेकिन इंडिया में ऐसा देखा गया है कि लोग SIP भी करते हैं तो मुश्किल से 1.5 साल या 2 साल में पैसा विड्रॉ कर लेते हैं। तो इस तरह से वेल्थ थोड़ी ना बनता है यार। तो मेरा मानना तो ये है कि कम पैसा इन्वेस्ट करो, कम पैसा इन्वेस्ट करो, 2000, 3000, 5000, लेकिन समय दो, सिंपल सा है। तो मैंने आपको दिखा दिया कि टाइमिंग मैटर करती है। अगर आपको पावर ऑफ कंपाउंडिंग से वेल्थ क्रिएट करना है तो समय तो देना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, how long to invest in SIP. तो मेरा मानना तो ये है कि एटलीस्ट 7 ईयर प्लस तो आपको निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। अगर ज़्यादा होल्ड कर लेते हैं तो फिर तो कुबेर तो बन ही जाएंगे। अगला है which is better, SIP और वन टाइम investment. तो मैंने आपको दोनों सिनेरियो बता दिया, दोनों ही बेटर है, SIP भी और lumpsum भी। आप अपने गोल और रिस्क के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास मोटा पैसा नहीं है तो SIP के थ्रू इन्वेस्ट करिए, वो आपके लिए सही रहेगा। अगर SIP करिए, कहीं से पैसा आ जाए तो बीच-बीच में lumpsum भी कर दीजिए और हर साल उसमें 5% 10% का टॉप अप भी करते रहिए ना बिंदास होके। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि lumpsum करो, lumpsum करो, तो lumpsum बेटर है, लेकिन lumpsum करने के लिए मार्केट को टाइम करना पड़ेगा, रिस्क भी देखना पड़ेगा और एक साथ पैसा, सैलरी आती है, सैलरी खत्म हो जाती है, पैसा बचता नहीं है, कहाँ से lumpsum करेंगे। Secret strategy पे हम लोग बात कर लेते हैं। तो देखिए, जैसे मान लीजिए दस हजार की SIP कर रहे हो, तो सीक्रेट स्ट्रेटजी यही है कि इसमें पहले तो आपको दस परसेंट या पंद्रह परसेंट का टॉपअप करते रहना है, टॉपअप करते रहना है। और कहीं से पैसा आ गया, और कहीं से पैसा कैसे आएगा, चोरी करके तो आएगा नहीं, तो आप फ्रीलांसिंग का काम कर सकते हैं। और देखिए, अगर आप सिंगल इनकम पे आज भी डिपेंड हैं तो ये गलत है। अगर आप प्राइमरी वर्क कर रहे हैं, करते रहिए, लेकिन अलग एक्स्ट्रा सोर्स आप क्रिएट करिए और एक्स्ट्रा सोर्स से आप दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार रुपया कुछ भी पैसा बना लेते हैं तो आप ग्रेट हैं। तो एक्स्ट्रा सोर्स से जो आप पैसा बना रहे हैं 2000, 3000, 5000, उसको भी SIP में लगाइए, उसको भी SIP में लगाइए अगर आपके पास वन गो में पैसा नहीं है तो। जो आपके पास ये एक्स्ट्रा सोर्स से पैसा आ रहा है, जब मार्केट में डिक्लाइन आए, जब मार्केट में गिरावट आए, तो इस पाँच दस हजार को यहाँ पे बीच बीच में lumpsum करते रहिए। फिर देखिएगा लॉन्ग रन में आपका जो कॉर्पस है, आप SIP करते तो ऐसे रहता, लेकिन बीच बीच में आप टॉपअप कर दिए और जो एक्स्ट्रा सोर्स से जो कमाई हो रही है उसको भी यहाँ पे lumpsum कर दिए तो आपका वेल्थ ऐसे बढ़ेगा, ऐसे। लेकिन वहीं पे आप टॉपअप नहीं करते और एक्स्ट्रा सोर्स वाला पैसा भी निवेश नहीं करते तो आपका वेल्थ यहाँ पे रहता। डिसीजन लेना आपका काम है। तो इन्वेस्टमेंट करिए बिंदास होके, आप SIP करिए या lumpsum करिए। मार्केट को पहले देखिएगा, अपना रिस्क देखिएगा, फंड देखिएगा, फंड नहीं है तो फंड के लिए काम करिएगा। आई होप आपको अब समझ में आ गया होगा कि SIP बेटर है या lumpsum, दोनों ही बेटर है, ये डिपेंड करता है इन्वेस्टर पे। आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। Thank you.